तो आज हम लोग बात करेंगे एक फ़ोन के बारे में जिसका नाम है Motorola Edge 40 5G। वैसे तो नाम से ये Moto Edge 30 5G का सक्सेसर होने वाला है Motorola Edge 40 5G, लेकिन ओवरऑल क्या कुछ इसके अंदर अपग्रेड होके आ रहा है, क्या प्राइस में होने वाला है, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, क्या प्रोज है, क्या कॉन्स है, और लास्ट ईयर का Moto Edge 30 से कितना अपग्रेड होके आ रहा है या डाउन साइज होके आ रहा है, सब के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे लॉन्च के बारे में बात करें तो ऑलरेडी ये लास्ट मंथ यूरोप में लॉन्च हो चुका है और बहुत जल्दी इंडिया में इस मंथ में मई में आ जाएगा। तो यहाँ पे डिजाइन वाइज Motorola की तरफ से एक अच्छा चेंजेस हुआ है। दो डिफरेंट टाइप ऑफ बैग देखने मिल जाएगा आपको। एक तो प्लास्टिक बैग देखने मिलेगा जो कि नॉर्मल है, एक आपको लेदर बैग भी देखने मिल जाएगा। बाकी जो फ्रेम होने वाला है वो एल्यूमिनियम फ्रेम होगा और फ्रंट में आपका ग्लास होने वाला है। ओवरऑल बहुत लाइट वेट और बहुत हैंडी होने वाला है और लुक वाइज बहुत अच्छा प्रीमियम फील आपको इन हैंड फोन देने वाला है। अब रहा बात डिस्प्ले का, तो यहाँ पे आपको 6.55 इंच का full H D plus 8 bit P OLED display देखने मिलेगा जो कि 144 हर्ट्ज का refresh rate के साथ होने वाला है। 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट इसके अंदर मिल जाएगा और H D R ten plus का सर्टिफिकेशन इस फोन के अंदर आपको मिल रहा है। तो यहाँ पे अंडर वन रूफ इस डिस्प्ले के साथ आपको जो भी करना है कर सकते हैं। आपको हाई एंड गेमिंग करना है तो अच्छा refresh rate है, मल्टीमीडिया अच्छा आपको एंजॉय करना है तो वो भी आपको अच्छा से कर सकते हैं क्योंकि बड़ा डिस्प्ले यहाँ पे मिल रहा है। Plus H D R ten plus का सर्टिफिकेशन है तो ओवरऑल एक अच्छा क्वालिटी कंटेंट आप वॉच कर सकते हैं इसके अंदर। तो डिस्प्ले में आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। पर यहाँ पे अगर आप लास्ट ईयर से कंपेयर करिएगा Moto Edge 30 versus 40, तो यहाँ पे लास्ट ईयर में आपको 10 बिट का पैनल देखने मिला था और अभी के टाइम में इस फोन के अंदर आपको सिर्फ 8 बिट पैनल मिल रहा है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कंटेंट वॉचिंग के अंदर वो आपको कलर क्वालिटी थोड़ा सा कम देखने मिलेगा compare to last year Motorola Edge 30 5G। पर यहाँ पे प्रोसेसर में एक अच्छा इंक्रीमेंट किया। इधर आपको डायमेंसिटी की तरफ से 8020 का प्रोसेसर देखने मिलेगा जो कि 6 नैनोमीटर चिपसेट पर बेस्ड है। तो यहाँ पे जो लास्ट ईयर चिपसेट मिला था स्नैपड्रैगन 778 प्लस जी, उससे एक अच्छा प्रोसेसर इस फोन के अंदर आपको मिल रहा है। ओवरऑल जो भी गेमिंग करना है कर सकते हैं, कोई भी ग्राफिक्स रिलेटेड टास्क करना है वो भी आप इजिली कर सकते हैं और ऑलराउंडर है। इजिली आप जो भी गेम खेलना हो, कोई भी मल्टीटास्किंग करना हो, एडिटिंग करना हो, वो सब कुछ आप इस फोन के अंदर ईजिली और स्मूथली कर सकते हैं। और उसी के साथ यहाँ पे कैमरा में एक मेजर डाउन साइज हुआ जो कि नहीं होना चाहिए था। लास्ट ईयर आपको बैक में ट्रिपल कैमरा मिला था, लेकिन अभी इस फोन के अंदर आपको बैक में सिर्फ डुअल कैमरा मिलेगा जिसके अंदर 50 मेगापिक्सल का प्राइम कैमरा होगा OIS के साथ ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। लेकिन सेकंड कैमरा होने वाला सिर्फ 30 मेगापिक्सल का जिसके अंदर अल्ट्रा वाइड मिल जाएगा। मतलब यहाँ पे आपको लास्ट ईयर जो 2 मेगापिक्सल का माइक्रो मिला था वो इस बार आपको इस फोन के अंदर नहीं मिलेगा। पर हाँ, फ्रंट में कोई चेंजेस नहीं है। फ्रंट में अभी भी आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है। लास्ट ईयर भी वही मिला था, अभी भी वही मिल रहा है। और यहाँ फ्रंट और बैक दोनों ही से आप फोर के थर्टी एफ पी एस तक का शूट कर सकते हैं, thousand eighty P one twenty F P S तक का शूट कर पाइएगा। तो अगर आप फोन बाई करने का सोच रहे हो और आपका कैमरा प्रायोरिटी सबसे ऊपर है तो हो सकता है इस फोन का जो कैमरा रिजल्ट हो वो अप टू the mark नहीं हो लास्ट ईयर के हिसाब से, क्योंकि लास्ट ईयर आपको बैक में ट्रिपल कैमरा मिला था 50 plus 50 plus two mega pixel का ट्रिपल कैमरा, फ्रंट में 32 मेगा पिक्सल सेम मिला था और यहाँ पे सिर्फ डुअल मिल रहा है। लेकिन ओवरऑल क्वालिटी वाइज अभी तो ऑन पेपर ही पता चला, क्वालिटी कैसा होने वाला है वो तो इन हैंड जब आएगा या जब रिव्यू यूट्यूब में पता चलेगा तभी बता पाएंगे कि कैसा आपका रिजल्ट होने वाला है। ओवरऑल एक चीज़ पता है कि एपर्चर बहुत कम होने वाला है लास्ट टाइम के हिसाब से, तो क्वालिटी कहीं ना कहीं इंक्रीज हो सकता है। लेकिन क्या ये दो कैमरा जो आपको सिर्फ बैक से मिल रहा है उससे आपको सब कुछ हो जाएगा? मतलब यहाँ टेलीफोटो कैमरा या माइक्रो के लिए कोई अलग लेंस नहीं है जैसे पहले होता है बाकी सब फोन के अंदर। मतलब यहाँ दो ही कैमरा है, प्राइम और एक ठो अल्ट्रा वाइड, उसी के अंदर आपको सब कुछ एडजस्ट करना होगा। और वहीं बैटरी में यहाँ पे आपको चार हज़ार चार सौ एम एच का बैटरी मिल जाएगा, साथ में 68 वॉट का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। वैसे यहाँ पे आपको खुश होना चाहिए क्योंकि लास्ट ईयर आपको 33 वॉट का चार्जर ही मिला था बॉक्स के अंदर, अभी आपको एक अच्छा फास्ट चार्जिंग मिलने वाला है जिसके थ्रू आप फास्ट चार्ज कर सकते हैं। अगर आपका ज़्यादा फ़ोन यूसेज है तो आप ईजिली जल्दी फ़ोन चार्ज कर पाइएगा। और ये एक motorola का फ़ोन है तो यूआई के बारे में आपको सोचना नहीं होगा, क्लीन यूआई होने वाला, स्टॉक एंड्रॉइड 13 के साथ होने वाला, ओवरऑल क्वालिटी बहुत अच्छा होगा और यूआई जो होने वाला है अंदर का वो भी बहुत क्लीन होगा। और वही छोटा मोटा फीचर्स के बारे में बात कर ले इस फोन का, तो यहाँ पे इन डिस्प्ले fingerprint सेंसर होगा, फेस अनलॉक मिल जाएगा, L P D D R four X होगा, U F S three point one मिलने वाला और dual stereo speaker Dolby Atmos की तरफ से आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और वहीं अब इसका रैम रोम और प्राइसिंग के बारे में बात करें तो eight G B two fifty six G B RAM variant के अंदर ये लॉन्च हुआ है यूरोप में। इंडिया में आने वाला है सेम रैम वेरिएंट के अंदर एट टू फिफ्टी सिक्स। और यहाँ पे प्राइसिंग जो यूरोप का था वो था फोर्टी नाइन थाउजेंड कन्वर्ट करके बता रहे, लेकिन इंडिया में जो आएगा वो ट्वेंटी फाइव परसेंट डाउन होने वाला है, तो इंडिया में अंडर थर्टी थाउजेंड ये फ़ोन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे अंडर थर्टी थाउजेंड सुन के दो तीन चीज़ माइंड में क्लियर कर लीजिए। अगर आपको एक अच्छा डिस्प्ले फ़ोन चाहिए, आपको एक बेसिक कैमरा फ़ोन चाहिए, आपको एक अच्छा बैटरी और चार्जिंग स्पीड वाला फ़ोन चाहिए और आपको एक अच्छा एवरेज प्रोसेसर फ़ोन चाहिए, तो ये फ़ोन आपके लिए जो कि थर्टी थाउजेंड के अंदर आ जा रहा है motorola की तरफ से और एक अच्छा eight G B two fifty six G B का स्टोरेज के साथ आ रहा है। बाकी थर्टी थाउजेंड के अंदर हो सकता है आपको इससे अच्छा अच्छा फ़ोन मिल जाए, हम ही आपको बताएंगे, कोई टेंशन नहीं है, मिल जाएगा कंफर्म के साथ है, क्योंकि प्रोसेसर भी इसका सिक्स नैनोमीटर चिपसेट है, कहीं ना कहीं इससे अच्छा चिपसेट के साथ आपको ये फ़ोन मतलब इस प्राइस रेंज के अंदर फ़ोन मिल जाएगा। यहाँ पे एक चीज़ आपको बताना भूल गए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इन शॉर्ट बता दें, इस फोन के अंदर आपको I P sixty eight का रेटिंग मिल जाएगा, बाकी तो आप जानते ही है। तो चलिए टॉपिक एंड करते हैं। ओवरऑल फोन को लॉन्च होने में अभी भी कुछ टाइम बाकी है, इस मंथ के एंड से पहले लॉन्च हो जाना चाहिए ये फोन, बाकी अगर हुआ तो एक्सटेंड हो जाएगा नेक्स्ट मंथ के अंदर। बाकी ओवरऑल क्वालिटी वाइज अच्छा होने वाला है, एवरेज है थर्टी थाउजेंड के अंदर। अगर कोई फोन आपको नहीं समझ में आ रहा तो ये फोन ले सकते हैं, क्लीन यूआई है। बाकी और भी अच्छा अच्छा ऑप्शन आपको इस फोन के अंदर मतलब इस प्राइस के अंदर आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, कोई क्वेरीज हो, कुछ जानना कुछ भी पूछना नीचे जाके कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, till then take care, stay safe.